आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो त्योहार मनाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि हम लैंड करेंगे, ये आज ही करेंगे, आज ही होगा, ऐसी की तैसी, पोस्टपोन होगा ही नहीं, हो ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है। एक दो परसेंट चांसेस है, बट 98 99% आज ही होगा। अब आप बोलेंगे सर एक परसेंट तो है ना, अबे तो 99% भी है, 99% एक परसेंट बहुत बड़ा होता है। तो दो घंटे पहले ये डिसीजन लिया जाएगा। मैं आपको बता दूंगा अभी बहुत अच्छे से डिटेल में कि Chandrayaan 2 में हमने क्या गलती की और Chandrayaan 3 में कैसे इंप्रूवमेंट क्या-क्या हुए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से मैं आपको बताऊंगा और क्यों ये मिशन पोस्टपोन हो सकता है। तीन सिनारियोज की हम बात करेंगे। फिलहाल ये देख सकते हैं आप कि हर कोई, everyone is super excited, हर कोई इसको लाइव देखेगा, आप भी लाइव देखिएगा। और अभी से ही यूट्यूब पे इसरो ने इसको प्रीमियर पे लगा दिया है और बहुत बढ़िया है, सब पूजा वूजा हुई है, बहुत अच्छा, हर जगह पूजा हो रही है। तो बात करेंगे दोस्तों कि अगर Chandrayaan 3 आज लैंड नहीं कर पाता है तो क्या। हम सबको पता है कि जापान, इजराइल और अभी लूना 25 रशिया का वो फेल हो गए हैं, तो इस समय उम्मीदें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो दुगदुगी तो अंदर से हो ही रही है, है ना। लेकिन डेफिनेटली Chandrayaan 3 will succeed. अच्छा, आप भी सक्सेस पाएंगे। Stress management, addiction management, time management, इन तीनों course को हमने कंबाइन कर दिया है। ये तीनों course मात्र आठ सौ रुपए के हैं। पचास किताबों का रिव्यू, साथ ही साथ पच्चीस के करीब लेक्चर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर्स, तीनों course आठ सौ रुपए के। तो इस Courses को जरूर अवेल करें, फायदा होगा आपको। तो इसरो चेयरमैन एस सोमनाथ ने पहले ही बोला है कि Chandrayaan 3 जो है, अगर मान लो वो तेईस अगस्त को soft landing मिस करता है तो हम अगले दिन लैंड कराएंगे। लेकिन याद रखिए ना कि देखिए फेल सेफ मैनर ये क्या है, अभी हम बात करेंगे। अगर सारे सेंसर्स फेल हो जाते तो इंजन स्टॉप हो जाता, तब भी विक्रम जो है वो लैंडिंग करेगा। देखो सबसे पहले आप ये समझो कि Chandrayaan 2 में गड़बड़ी क्या हुई थी। मैं एक यहां पे स्लाइड ले लेता हूं, तब आप शायद बहुत अच्छे से समझ पाओगे। ठीक है, एक स्लाइड लेता हूं और मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। देखो ये है हमारा चांद, ठीक है, ये है हमारा चांद, ये है हमारी धरती। चौदह जुलाई को आंध्र प्रदेश सतीश धवन सेंटर से हमने L V M three use करके, ये देखो रॉकेट इस तरीके का होता है, है ना, ठीक है, और इस तरीके का ऐसे यहां पे साइड साइड में जो है वो थ्रस्टर्स लगे रहते हैं। ओके यार फिर से मैं बताता हूं, देखो ये चांद है, आप ये धरती आपकी, ये चांद है, ठीक है। तो ये जो होता है ऐसे ठीक है, और ये थ्रस्टर्स होते हैं यहाँ पे साइड में, है ना। यहाँ पे आपका मेन चीज ये होती है, यहाँ पे आपका जो है वो पेलोड रखा रहता है, मतलब जो आपका विक्रम लैंडर है ना। अब ये चंद्रयान टू की हम बात करते हैं अभी, चंद्रयान टू, ठीक है। तो अब होता क्या है कि सबसे पहले ये थ्रस्टर्स जो हैं ये उसको ऊपर ले जाएँगे और ये नीचे गिर जाएँगे। फिर ये वाला हिस्सा जो है स्टेज टू में अलग हो जाएगा, फिर उसके बाद ये वाला हिस्सा भी अलग हो जाएगा स्टेज थ्री में, और अल्टीमेटली सिर्फ आपके पास क्या बनेगा, सिर्फ आपके पास बचेगा वही लैंडर और रोवर। अच्छा देखो चंद्रयान टू में क्या था कि चंद्रयान टू में एक ऑर्बिटर था, एक रोवर था और एक लैंडर था, ये तीन चीजें थी। तो अब हुआ क्या कि जब इसने धरती की कक्षा को छोड़ा ऐसे, तो ये यहाँ पे जब हुआ तो क्या हुआ, देखो ऐसे हुआ ये, जब जैसे मान लो कि ये है धरती हमारी, अभी देखो अभी इसको ऐसे लॉन्च, ये लॉन्च किया है और इस तरीके से ये अपना जो है वो ऐसे बढ़ाता रहेगा अपना डिस्टेंस, ठीक है। और उसके बाद स्लिंग शॉट के बाद ये चाँद की कक्षा में शामिल हो जाएगा, लेकिन चाँद की कक्षा में ऐसे धीमे धीमे जो है वो अपना ये डिस्टेंस जो है वो रिड्यूस करेगा। इलिप्टिकल पाथ है, मैथ्स सबने पढ़ी है, वेरी गुड। अब देखो चंद्रयान टू में क्या हुआ था, चंद्रयान टू में क्या हुआ था कि ये देखो ये है आपका चाँद, और मैंने क्या बताया कि यहाँ से आएगा और धीमे धीमे जो है वो अपनी आ, हम देखते हैं हंड्रेड बाई हंड्रेड किलोमीटर की ऑर्बिट पे वो आता है जो ऑर्बिटर है। तो चंद्रयान टू में जो ऑर्बिटर था वो यहाँ पे आ गया। अब इस ये चाँद के ऐसे ऑर्बिट करने लगा और अभी भी वो ऑर्बिटर चंद्रयान टू का ऑर्बिट कर रहा है, ओके। अब उसके बाद इसको यहाँ पे भाई देखो ऑर्बिटर से निकला आपका क्या, लैंडर। अब ये जो लैंडर है इसको यहाँ चाँद पे यहाँ पे ले जाना था। अब चाँद पे जरा आ जाओ, चाँद पे तीन, देखो चाँद की अगर बात करते हैं तो ये होता है जीरो किलोमीटर, जहाँ पे लैंड कराना है, जहाँ पे लैंड कराना उसको कहते हैं जीरो किलोमीटर। ये लगभग चार किलोमीटर, ये लगभग आठ किलोमीटर, इसको नाम दिया गया है, ठीक है। इसको बोला जाता है rough, rough braking phase, camera coasting phase, और ये फाइन ब्रेकिंग होता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है, ये वाली इसी साइड पे ही जो है वो लैंड करवाया जाता है। अब देखो ये चाँद है और यहाँ पे जो है ये 30 किलो, ये लगभग 8 किलोमीटर का और ये 30 किलोमीटर का डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो ये रफ ब्रेकिंग फेज में जैसे ही आपका लैंडर एंट्री करता है और फाइन ब्रेकिंग फेज में आते आते इसको ऐसे एकदम सीधा होना होता है, समझ रहे हो। जैसे मान लो कि जैसे ये आपका रफ ब्रेकिंग फेस है, ये कैमरा कॉस्टिंग फेस है और ये यहाँ पे लैंड होना है। तो भाई लैंडर जो है वो ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आके, ऐसे आके यहाँ पे ऐसे सीधा होगा, समझ रहे हो, ठीक है। चंद्रयान टू में क्या हुआ था, कि भाई जब यहाँ कैमरा कॉस्टिंग फेस होता, कैमरा कॉस्टिंग फेस में यहाँ पे जब लैंडर आएगा तो ये फोटो खींचता है। Chandrayaan 3 में भी यही होगा, जैसे ही कैमरा कॉस्टिंग फेस पे आपका लैंडर आएगा तो ये फोटो खींचेगा और उसके बाद फोटो ये किसको भेजेगा, ऑर्बिटर को मैच कराएगा, है ना। अब देखिए Chandrayaan 3 में यहाँ ये 17 मिनट का टेरर है, वो 15 मिनट का टेरर था, यहाँ पे 17 मिनट की विंडो है। 5:45 पे लैंडिंग शुरू होगी, यानी कि 17 मिनट पे हम यहाँ पे होंगे, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पे लाना है। अब देखिए फोटो खींची जाएगी, फोटो खींची जाएगी, मैच कराई जाएगी। और अगर अब यहाँ सब सॉफ्टवेयर पे डिपेंड है, सॉफ्टवेयर में ऐसी प्रोग्रामिंग की गई है कि ये आप डिसाइड करोगे अगर सही है लैंड करने के लिए, सिचुएशन अनुकूल है। अगर कैमरा आप लगातार फटाक फटाक फोटो खींच रहे हो और अगर आपको लगता है कि लैंड कर जाओगे तो कर लेना लैंड, ये सॉफ्टवेयर को बोल दिया गया है। Chandrayaan 2 में क्या किया था, देखो यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे जा लैंडर जा जी ले अपनी जिंदगी, ये हिसाब किताब है। Chandrayaan 2 में क्या ऐसा है, तुमने अगर कुछ भी किया तो बहुत मारेंगे। Chandrayaan 2 में एल्टीट्यूड पे बहुत फोकस था, मतलब एक तरीके से फ्लेक्सिबिलिटी नहीं थी, है ना। और यहाँ पे Chandrayaan 2 में यह भी बोला गया था कि 10 डिग्री तक ही शिफ्ट करना, उससे ज्यादा टिल्ट मत करना, जिसकी वजह से भाई यहाँ पे प्रॉब्लम पता क्या हुई थी Chandrayaan 2 में, इसके बाद, इसके बाद इंजन्स फेल कर गए थे। इंजन्स जो है, थ्रस्टर जो है वो ऑन हो गया था, यानी कि वेलोसिटी, भाई एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होती है, एक वर्टिकल वेलोसिटी होती है, तो आप वेलोसिटी आपके हाथ से चली गई थी। पूरा फोकस यहाँ पे इसरो ने बोला था एल्टीट्यूड, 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 और 10 डिग्री तक ही, उससे ज्यादा नहीं टिल्ट होना, 10 डिग्री तक ही, मतलब इतना ही 10 डिग्री तक ही शिफ्ट होना है, ज्यादा टिल्ट नहीं, क्योंकि देखिए टिल्टिंग होती है, होता क्या है ना कि बचने के लिए, जैसे कई बार एक्सीडेंट से बचने के लिए आप इधर उधर टेढ़े बड़े होते, लेकिन अगर मैंने बोला कि बस इतने ही टेढ़े होना तो एक्सीडेंट होगा ही होगा। तो ये Chandrayaan 2 में एक दिक्कत थी, है ना, कि एक तो जो प्रोग्रामिंग की गई थी बहुत ही लिमिटेड की गई थी कि विंडो नहीं दिया था यहाँ पे जो, अ, लैंडर था, ठीक है। तो अब उसकी वजह से वेलोसिटी जो है वो हाथ से चली गई और जो लैंडर है वो गिर गया, क्रैश कर गया 850 मीटर। यहाँ पे लैंड करना था लेकिन इस फाइन ब्रेकिंग फेज से 850 मीटर के दूर गिरा था वो। Chandrayaan 3 में क्या जरूर, क्या, क्या इंप्रूवमेंट किया गया है, 25 डिग्री तक फ्लेक्सिबिलिटी दे दी है कि तुम्हारे हिसाब से है बेटा, तुमको जो करना है करो। अच्छा ऑर्बिटर ऑलरेडी है तो इस बार ऑर्बिटर नहीं भेजा गया, तो आप बोलेंगे सर ऑर्बिटर नहीं भेजा गया तो ये अंदर कैसे आएगा फिर, है ना, अंदर भी तो लाना है ना, तब तो ऑर्बिटर तो ऑर्बिटर से अंदर आ गया, लेकिन अभी इसीलिए प्रोपल्शन सिस्टम भेजा है, पूरा एक प्रोपल्शन सिस्टम भेजा है ताकि ये लैंड हो जाए, अंदर भेज दीजिए, अंदर तो अभी चला ही गया है। तो अब जब ये 30 किलोमीटर तक ऊपर जाएगा तो इसकी वेलोसिटी होगी 1.68 किलोमीटर पर सेकेंड, बहुत तेज।
फिर 14 किलोमीटर आते आते इसकी वेलोसिटी को हम बहुत कम करेंगे 630 मीटर पर सेकंड के आसपास, और जब ये एकदम पास में आ जाएगा तो इसकी वेलोसिटी जीरो कर देंगे। कैसे होगा? थ्रस्टर्स, चार इंजन लगे, चार थ्रस्टर्स लगे हुए हैं यहां पे, तो भाई जाहिर सी बात है बहुत तेज आ रहे हैं तो थ्रस्टर्स ऑन होंगे और ये एक तरीके से अवरोध पैदा करेंगे और धीमे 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 जो है मैन्यूवर करके soft landing करके उतारा जाएगा। अब यहां पे एक चीज है इंप्रूवमेंट, एक तो सॉफ्टवेयर इंप्रूवमेंट है कि यहां पे सॉफ्टवेयर इंप्रूव किया गया कि बेटा कोई बात नहीं, डिग्री ज्यादा ले लो तुम, टेंशन नहीं, तुम्हारे ऊपर पूरा का पूरा डिपेंड करेगा कि तुम, तुम देखो फोटो वोटो खींच के तुमको लग रहा है तभी लैंड करना, नहीं लग रहा है तो मत लैंड करना, हम बाद में लैंड कर लेंगे, कोई हमको इतनी जल्दी नहीं है, कोई बात नहीं, थोड़ा टाइम और ले लो। लेग्स जो है वो ज्यादा स्ट्रक्चर्ड है, सेंसर, सेंस, सेंस, सेंसर्स दिए गए हैं, तो सेंसर सेंस करेगा ना, यहां पे इनके सरफेस को ये लैंडर सेंस करेगा, ठीक है, सेंसर्स इसीलिए दिए गए हैं, और ये देखेगा कि भाई सब कुछ बढ़िया है कि नहीं, टेंशन की बात तो नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो देखेगा कि अच्छा है, सेंसर से हमको ये पता चलेगा कि लैंड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ओके। और लेग्स इस बार बड़े स्ट्रांग दिए गए हैं, बहुत ही तगड़े लेग्स दिए गए हैं, यानी कि एक तरीके से चाहे जो भी हो, चाहे सारे इंजन फेल हो जाएं, तब भी इस बार लैंडर लैंड करेगा ही करेगा। अब देखो, अब आप बोलेंगे सर फिर फेलियर कहां से हो सकता है? फेलियर देखो कोई एबनॉर्मेलिटीज आ सकती है, ठीक है, हो सकता है। फिर एक लूनर डे, देखो अभी 23 अगस्त को इसीलिए चुना गया है क्योंकि यहां लूनर डे शुरू हो रहा है। लूनर डे का मतलब क्या होता है? एक लूनर डे भारत के धरती के 14 दिन के बराबर होता है, यानी कि आपको लगातार सूरज की रोशनी मिल रही है, और सूरज की रोशनी मिल रही है तो पूरा ये सोलर पावर्ड है। तो अगर मिस हुआ तो कल परसों, नहीं तो फिर आपको एक महीना वेट करना पड़ जाएगा, फिर सितंबर में ही लैंडिंग होगी, लैंडिंग होगी। तो ये पूरा का पूरा सिनारियो है और इस बार ये इंप्रूवमेंट दिए हैं। तो I hope अब ये आपको समझ में आ गया होगा कि चंद्रयान 2 में क्या गलती हुई और Chandrayaan 3 जो है वो क्यों, वो क्यों सफल होगा, ठीक है। तो चलो अब हम तीन सिनारियोज की बात करते हैं। सबसे पहले मान लो, मान लो अगर लैंडिंग नहीं हो पाती है तो 24 अगस्त को सेकेंड अटेम्प्ट, यानी कि कल जो है वो दूसरा अटेम्प्ट जो है वो किया जाएगा। Chandrayaan 3 will make second attempt on August 24। अच्छा, एक बार आपको एक और चीज बता दूं कि इस बार एरिया भी बढ़ा दिया गया, साढ़े चार बाई ढाई किलोमीटर। पहले जब चंद्रयान 2 के समय ना लैंडिंग का एरिया छोटा था, इस बार एरिया बढ़ा दिया गया है। अब ये कैसे बढ़ा रहे हैं? सॉफ्टवेयर में फीडिंग होती है, तभी कहते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट्स। यहां आप समझ लो कि जो लैंडर और जो आपका रोवर है वो इंसानी है, समझ रहे हो, उसको उसके दिमाग में उनके सॉफ्टवेयर में बहुत कुछ बताया गया है। तो इस बार जो है वो लैंडिंग एरिया जो है वो बढ़ाया गया है। फिर उसके बाद लगभग पौने छह बजे soft landing प्रोसेस जो है इंटरनल चेक्स के बाद स्टार्ट होगा और 17 मिनट का टेरर होगा, ये आपको पता ही है। उसके बाद स्पेसक्राफ्ट, मैंने क्या बताया, ये वर्टिकल है और ये धीमे धीमे जो है ये हॉरिजॉन्टल और धीमे धीमे इसको वर्टिकल होना पड़ेगा। और यही सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे क्रूशियल पार्ट है क्योंकि यहां पे ही मैन्यूवरिंग आती है।
अगला नेक्स्ट लूनर सनराइज जो कि हमने बताया, ये दूसरा सिनारियो है। अगर मान लो soft landing मिस हो जाती है आज, तो फिर 14 दिन तक लूनर डे, जैसा कि हमने बताया कि 14 दिन तक, एक दिन यानी कि 14 अर्थ डेज, ठीक है, तो ये है, तो यानी कि अगली ओपन जो है जब सूरज मून पे सूरज उगेगा, ठीक है भाई, यहां के हिसाब से 14 दिन, यानी कि अब 14 दिन बाद फिर जो है हम लैंड करवाएंगे, यानी कि सितंबर तक जा सकता है ये। तीसरा सिनारियो क्या है, Chandrayaan 3 जो है वो वेट करेगा, ठीक है, 25 बाई 134 किलोमीटर तक इनका ऑर्बिट है, ठीक है, नेक्स्ट अटेम्प्ट को मीट करेगा अगर फेल होता है, ठीक है। Chandrayaan 2 फेल हुआ, मैंने बताया, क्योंकि जो लैंडर है वो सरफेस पे लैंड नहीं कर पाया, कम्युनिकेशन जो है उससे खत्म हो गया, और एल्टीट्यूड क्या पे मेन प्रॉब्लम थी, एल्टीट्यूड पे ही फोकस था। एक्चुअली क्या है ना कि जो Chandrayaan 2 में, 2 में सॉफ्टवेयर जो था वो पूरा एल्टीट्यूड पे ही फोकस था कि एल्टीट्यूड कुछ भी करके उसको चेंज नहीं करना है आपको, बाकी चीजों पर उसने ध्यान ही नहीं दिया, है ना, ये इसमें नहीं है, ये चीज है, तो इसीलिए वो क्रैश लैंड कर गया। Chandrayaan 3 इस जो, मतलब ये सारे सिनारियोज को इसने हटा दिया है, ठीक है, जिसकी वजह से कभी भी चंद्र-, Chandrayaan 3 जो है वो लैंड नहीं कर सकता। तो इसीलिए आप ये समझो कि अभी तीन पॉसिबल सिनारियोज हैं, एक तो आज लैंड करेगा, एक हो सकता है अगले लूनर डे यानी कि सितंबर तक हमको जाना पड़ सकता है, और एक कल भी या परसों भी लैंड या 27 अगस्त तक भी पोस्टपोन हो सकता है अगर कोई दिक्कत आती है। ये टोटल डिपेंड करेगा लैंडर पे। अगर सब कुछ बढ़िया है आज ही लैंड होगा, नहीं बढ़िया है तो हो सकता है 27 अगस्त, नहीं तो सितंबर तक भी जा सकता है। तो ये लेक्चर था, I hope आप समझ गए होंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये आज ही होगा। ये आप देख सकते हो crucial final minutes. So the lander will identify its landing site in an area 4 kilometre 2.5 kilometre. अब ये देखो ये एरिया बढ़ा दिया गया है, 4 किलोमीटर बाई 2.5 किलोमीटर। पहले ये कुछ मीटर्स में था, पहले ये एरिया बहुत छोटा था Chandrayaan 2 में, अब ये एरिया इतना बड़ा कर दिया गया है, तो लैंडिंग आसान हो जाएगी। तो आप उसी हिसाब से जो है वो विक्रम लैंडर देख लेगा कहां लैंडिंग करनी है। फिर उसके बाद 5:45 पे 17 मिनट, 5:45 से लेकर छह बज के चार मिनट तक थ्रस्टर जो है वो स्पीड को कम करेंगे, 1.68 किलोमीटर पर सेकेंड को जीरो स्पीड पे लेके आएंगे। सबसे क्रूशियल यही होगा, ठीक है। फिर Vikram speed will reduce, lander का नाम विक्रम है, रोवर का नाम प्रज्ञान है, नाम नहीं चेंज हुए हैं। Vikram speed will reduce enough for its hover over landing area, तो वही स्पीड को कम करेंगे। उसके बाद छह बज के चार मिनट बिल्कुल जब पास में आ जाएगा तो उसके लेग्स खुलेंगे और उसके बाद वो वापस आएगा, 6 लेग्स है। फिर उसके बाद प्रज्ञान जो है रोवर से बाहर आएगा, सारी चीजें दोनों एक दूसरे की फोटो खींचेंगे और उसके बाद एक ही 1 लूनर डेज की लाइफ एक्सपेरिमेंट करेगा, स्पेक्ट्रोमीटर सारे लगे हुए हैं। एंड then सो इसरो जो है वो सेकेंड लैंडिंग 14 अगस्त को, नहीं तो लास्ट विंडो जो है वो मिड सितंबर को ही होगा, ठीक है। 14 दिन तक आपको वेट करना पड़ सकता है, बट ठीक है, आज देखिएगा आज ही होगा ये, मैं बता रहा हूं ना कि जो भी है ये आज ही लैंड करेगा। आपको क्या लगता है आप मुझे बताइएगा। और आज तो भाई Chandrayaan 3 पे ही हम लेक्चर करेंगे। <laughs> So all the best ISRO, गर्व की बात है हमारे लिए। आगे आप हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। Thank you so much.